गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है Nernst heat theorem. Nernst heat theorem के बारे में सर्वप्रथम डब्ल्यू नेनर्ट्स नामक वैज्ञानिक ने 1906 में इसके बारे में बताया था। डब्ल्यू नेनर्ट्स ने बताया कि इसके जब डिटेल स्टडी की तो उसने देखा कि जो फ्री एनर्जी और गिब्स एनर्जी या sorry free energy and enthalpy के बीच में जो वेरिएशन थे वो क्या हो रहे थे, टेम्परेचर के साथ साथ डिक्रीज हो रहे थे। यानी जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ टेम्परेचर बढ़ा रहे थे वैसे वैसे उसकी फ्री एनर्जी चेंज में और एंथैल्पी चेंज में क्या आ रहा था, परिवर्तन आ रहा था। और इस रिजल्ट को इसने क्या कहा, नेनर्ट्स हीट थ्योरम कहा था। तो नेनर्ट्स हीट थ्योरम जो है वह क्या होती है कि टेम्परेचर के साथ साथ उसकी फ्री एनर्जी में और एंथैल्पी में चेंज को बताती है, यानी इनके बारे में जानकारी देती है। तो अकॉर्डिंग टू गिब्स हेल्महोल्ट्ज समीकरण, तो गिब्स हेल्महोल्ट्ज जो इक्वेशन है वो क्या है, डेल्टा जी बराबर del H plus T del G upon del T at constant pressure. इसको अपन दे देते हैं समीकरण एक। तो ये जो इक्वेशन है गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन या अपन यूँ कहते हैं समीकरण एक जो है वह जो होती है वह गैल्वेनिक सेल के अध्ययन के लिए उपयोगी है। जब अपन नेनर्ट्स हीट थ्योरम के अकॉर्डिंग जैसे जैसे टेम्परेचर मान लिया कि अपन ने टेम्परेचर एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर लिया, तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर टी की वैल्यू जो हो जाएगी जीरो, और टी की वैल्यू जब जीरो हो जाएगी और यह मान जब अपन समीकरण एक में रखते हैं तो अपने पास जो समीकरण आता है वो हो जाएगा डेल जी बराबर डेल टी, क्योंकि एट कांस्टेंट प्रेशर पर टेम्परेचर के साथ जो डेल्टा जी में या फिर अपन यूँ कह सकते हैं फ्री एनर्जी चेंज जो हो रहा है उसका मान शून्य हो जाता है, क्योंकि टेम्परेचर का मान कितना है, एब्सोल्यूट जीरो है। जो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर होगा तो ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, और डेल्टा जी किसके बराबर हो जाएगा, उसकी एंथैल्पी चेंज के बराबर, यानी कि फ्री एनर्जी चेंज है वो किसके बराबर हो जाएगा, एंथैल्पी चेंज के बराबर, जब एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर अपन लेते हैं। इसको अपन दे देते हैं समीकरण दो। नेक्स्ट अपन देखते हैं कि नेनर्ट्स ने देखा था कि जैसे जैसे टेम्परेचर को अपन कम करते जा रहे थे, यानी कि जैसे जैसे अपन ने टेम्परेचर को एब्सोल्यूट जीरो की ओर किया तो उसकी जो वैल्यू थी del G upon del T क्या हो रही थी, डिक्रीज हो रही थी। यानी कि टेम्परेचर में जब अपन कमी कर रहे थे या उसको टेम्परेचर के मान को कम कर रहे थे या एब्सोल्यूट जीरो की ओर बढ़ रहे थे अपन, तब उसकी जो वैल्यू थी यानी कि टेम्परेचर के साथ में जो गिब्स फ्री एनर्जी चेंज था उसके मान में क्या आती है, कमी आती है। इसका मतलब ये है कि जो डेल्टा जी और डेल्टा एच है वह कभी भी एक दूसरे के इक्वल नहीं, बल्कि यह क्या होते हैं, एब्सोल्यूट जीरो या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि डेल्टा जी और delta H are not only equal at absolute zero temperature पर। यानी कि जब टेम्परेचर ज़ीरो होता है तो डेल्टा जी और डेल्टा एच का मान क्या होता है, एक दूसरे के ओनली इक्वल ही नहीं होते, but the value of approach each other asymptotically in the vicinity of this temperature. This result is known क्या कहलाता है अपना नेनर्ट्स हीट थ्योरम। कहने का मतलब ये है कि अपन ने देखा था कि नेनर्ट्स ने जब नेनर्ट्स हीट थ्योरम बताया था तो उसने कहा, कहा था कि टेम्परेचर के साथ साथ उसकी फ्री एनर्जी और उसकी एंथैल्पी में परिवर्तन को बताता है। तो जैसे जैसे अपन ने देखा कि जब उसमें अपन टेम्परेचर को एब्सोल्यूट ज़ीरो की तरफ लेके जाते हैं तो या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि एब्सोल्यूट ज़ीरो टेम्परेचर पर ये डेल्टा जी और डेल्टा एच का मान जो होता है ओनली इक्वल ही नहीं होता, बल्कि ये इनकी जो वैल्यूज होती है वह एक दूसरे के समीप पहुँच जाती है। तो this result, इसने इस रिजल्ट को ही नेनर्ट्स ने क्या कहा था, नेनर्ट्स हीट थ्योरम। तो मैथमेटिकली इसको अपन किस प्रकार से दर्शा सकते हैं, तो मैथमेटिकली अपन दर्शा सकते हैं कि लिमिट ले लेंगे अपन, यानी कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर है तो limit T equal to zero, तो D delta G upon delta T बराबर delta H upon delta T, यानी कि इनका मान न केवल एक दूसरे के इक्वल नहीं होता बल्कि एक दूसरे के लगभग समीप पहुँच जाता है। इसको अपन दे देंगे समीकरण दो। तो ग्राफिकली जब अपन प्रेजेंटेशन करते हैं तो अपने को पता है कि जब अपन टेम्परेचर को एब्सोल्यूट जीरो मानते हैं तो डेल्टा जी बराबर क्या आ जाता है अपना डेल्टा एच। ये इसका एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर जो मान होता है वह इन दोनों के इक्वल होता है। लेकिन जब इसके टेम्परेचर में कमी या वृद्धि होती है तो उसके डेल्टा जी और डेल्टा एच के मान में भी क्या होता है, परिवर्तन आता है। तो यानी कि अपन यूँ कह सकते हैं कि डेल्टा जी जो होता है वह हमेशा डेल्टा एच या टेम्परेचर पर, किसी भी टेम्परेचर पर ले लो या एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर से जब अपन आगे जाते हैं तो डेल्टा जी का मान क्या होता है, डेल्टा एच से क्या होता है, ग्रेटर होता है। या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि डेल्टा जी का जो मान होता है वह डेल्टा एच से ज़्यादा होता है। ये डेल्टा जी का मान ज़्यादा कब होगा, जब अपन उसके एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर से आगे की ओर टेम्परेचर करते हैं तब। तो कहने का मतलब अपन यूँ कह सकते हैं कि delta G greater than del H. We know that, हम जानते हैं कि जो एट कांस्टेंट प्रेशर पर जब टेम्परेचर के साथ उसकी गिब्स फ्री एनर्जी में जब अपन परिवर्तन करते हैं तो उसकी वैल्यू जो होती है एंट्रोपी के बराबर होती है। इसको अपन दे देंगे समीकरण चार। और अगर कांस्टेंट प्रेशर पर टेम्परेचर के साथ एंथैल्पी में परिवर्तन करते हैं तो उसको अपन दर्शाते हैं सीपी के द्वारा, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि कांस्टेंट प्रेशर पर उसकी हीट कैपेसिटी या फिर स्थिर दाब पर उसकी ऊष्माधारिता के बराबर होता है। इसको अपन दे देंगे समीकरण पाँच। जब इन दोनों की वैल्यू अपन पीछे समीकरण जो अपना तीन था उसमें रखेंगे तो अपने पास जब वैल्यू को अपन इसको रखते हैं तो अपन क्या प्राप्त करते हैं कि limit T equal to zero, del S बराबर जीरो और डेल सी पी बराबर जीरो। यानी कि यहाँ से अपन ज्ञात कर सकते हैं कि स्थिर दाब पर जो ऊष्माधारिता होती है, जब एब्सोल्यूट टेम्परेचर होता है, लिमिट होती है, तो भी वह लगभग जीरो के बराबर होती है और इधर एंट्रोपी का मान भी क्या आ जाता है, जीरो के बराबर आता है। तो ये जो अपने फॉर्मूला या लेनार्ड शीट जो थ्योरम है वह क्या होता है कि गैसियस के लिए लागू नहीं होता, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि जो गैसें होती है वह जो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर होता है उस पर इनका कोई अस्तित्व नहीं होता। तो ये जो थ्योरी होती है या थ्योरम है वह क्या होता है, गैस और लिक्विड्स के लिए क्या होता है, एप्लीकेबल नहीं होता, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं इसको लिक्विड और गैसों पर लागू नहीं कर सकते। नेक्स्ट है अपना कि थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics. अब तक अपन ने फर्स्ट और सेकंड लॉ के बारे में स्टडी की थी। अपना थर्ड लॉ है वो है थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics. तो थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics कहता है, जैसे अपन ने देखा था कि जो एंथैल्पी होती है वह क्या होती है, इंटरनल एनर्जी और दाब आयतन कार्य के योग के बराबर होती है, यानी कि एच बराबर क्या हो जाएगा, you plus P V. जब इसका अपन इसको अनंत सूक्ष्म परिवर्तन करते हैं इसमें, तो डी एच बराबर D U plus P D V plus V D P. अब अपने को पता है कि डी यू जो होता है, यानी कि जो आंतरिक ऊर्जा होती है, वह आंतरिक ऊर्जा क्या होती है, T D S minus P D V के बराबर होती है। तो डी यू की जगह अपन क्या रख सकते हैं, T D S minus P D V plus V D P plus P V D P. तो ये जो मान जब अपन इस समीकरण में रखेंगे तो अपने पास ये वाला समीकरण आता है। अब यहाँ से जो सेम सेम है P D V minus plus क्या हो जाएंगे, कैंसिल, और फाइनल जो समीकरण आ जाएगा वो क्या हो जाएगा, डी एच बराबर T D S plus V D P. जब अपन प्रेशर को कांस्टेंट मान लेते हैं तो प्रेशर कांस्टेंट होता है तो ये डी पी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, और डी एच बराबर क्या आ जाता है अपना सी पी डी टी, यानी कि जो यहाँ पर डी एच है उसकी जगह अपन क्या रख सकते हैं, सी पी डी टी रख सकते हैं, यानी कांस्टेंट प्रेशर लेंगे तो, तो सी पी डी टी बराबर क्या आ जाएगा, टी डी एस, क्योंकि जो ऊपर जो इक्वेशन थी उसमें डी पी का मान क्या हो जाएगा, शून्य, तो इधर अपने पास क्या आ जाएगा, C P D T T D S. यहाँ से डी एस को इधर ले आएंगे तो अपने पास जो फाइनल इक्वेशन आएगी वो क्या हो जाएगी, डी एस बराबर C P D T upon T. इसको अपन दे देंगे समीकरण एक।
जब अपन इसको इंटीग्रेटिंग या समाकलन करते हैं समीकरण एक का, तो समाकलन अपन क्या करेंगे, जीरो से जीरो केल्विन टेम्परेचर से टी केल्विन टेम्परेचर तक। तो जब जीरो से टी तक इसका समाकलन करते हैं अपन, तो डी एस बराबर जीरो से टी तक और इधर सी पी जीरो से टी तक। समाकलन करने पर अपने पास क्या आता है, S T minus S zero बराबर C P D T upon T zero to T. इसको अपन दे देंगे समीकरण दो। यहाँ पर एस टी और एस जीरो है, ये जो अपनी क्या होती है, एंट्रोपीज है। ये एंट्रोपीज क्या दर्शाती है, टेम्परेचर टी और जीरो केल्विन टेम्परेचर की एंट्रोपी कहलाती है। नेक्स्ट अपन क्या करेंगे कि ये जीरो जो सी पी है वह क्या होता है कि जैसे जैसे यानी कि C P decreases up approaching zero at T equal to zero with decreasing temperature. यानी कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे सी पी जो है वह जीरो की तरफ पहुंचता है, या फिर अपन यूँ कह सकते हैं कि टेम्परेचर में कमी करते जाएंगे तो सी पी के मान भी क्या होता जाता है, कम होता जाता है। तो इस प्रकार क्या होता है कि C P upon T is a finite quantity at low temperature. तो दैट जो S T minus S zero वो भी क्या होती है, पॉजिटिव क्वांटिटी दर्शाती है। कहने का मतलब ये है कि जब अपन टेम्परेचर को कम करते जाते हैं या टेम्परेचर में कमी करते हैं तो सी पी के मान में भी क्या आती है, कमी होती जाती है। या यूँ कह सकते हैं कि लो टेम्परेचर पर जो सी पी अपॉन टी होगी वह फाइनाइट क्वांटिटी दर्शाती है। तो इसका मतलब फाइनाइट होती है, तो इसका मतलब ये क्या होता है कि S T minus S zero का जो वैल्यू होगी उसका मान क्या होता है, उसकी वैल्यू भी क्या होती है, पॉजिटिव। कहने का मतलब ये है कि टी टेम्परेचर पर जो अपनी एंट्रोपी होगी वह ग्रेटर होती है जब जीरो केल्विन टेम्परेचर की जो एंट्रोपी होती है। तो यानी कि जीरो केल्विन टेम्परेचर पर उसकी एंट्रोपी कम होगी और टी टेम्परेचर पर उसकी एंट्रोपी ज़्यादा है। तो थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics के बारे में दो अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अपने स्टेटमेंट दिए थे। फर्स्ट था जो प्लांक ने अपना स्टेटमेंट दिया कि जब एब्सोल्यूट जीरो पर क्या होता है कि जो एंट्रोपी होती है, यानी प्योर सॉलिड और लिक्विड्स की जो एंट्रोपी होती है वह जीरो होती है। यानी कि जब टेम्परेचर ही एब्सोल्यूट जीरो होगा तो इनकी प्योर सॉलिड या लिक्विड्स की जो एंट्रोपी होती है उसका मान भी क्या हो जाता है, शून्य होता है। दूसरा स्टेटमेंट था जो लुईस और रेंडल स्टेटमेंट कहलाता है। उसने कहा, बताया कि जो एवरी सब्सटेंस होते हैं वो क्या होते हैं कि finite positive entropy but at the absolute zero temperature the entropy may become zero.
And does not become zero in case of perfectly crystalline substance. यानी लुइस और रेंडल ने बताया कि प्रत्येक जो सब्सटेंस होता है वह कुछ पॉजिटिव एंट्रोपी रखता है, परंतु जब अपन टेम्परेचर एब्सोल्यूट ज़ीरो लेते हैं तो क्या होती है, वो एंट्रोपी भी क्या हो जाती है, ज़ीरो हो सकती है। और ये क्या होता है कि ज़ीरो कब होती है, जब अपन केवल परफेक्टली एकदम शुद्ध क्रिस्टलाइन सब्सटेंस लेते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर अपन प्योर परफेक्टली क्रिस्टलाइन सब्सटेंस अगर काम में ले रहे हैं अपन, तो उसकी जो एंट्रोपी होगी एब्सोल्यूट ज़ीरो टेम्परेचर पर उसकी एंट्रोपी का मान क्या होता है, शून्य होता है।